भै का सामराज्य रहता है सदा, कभी संपत्ति के नाश का भै, कभी अपमान का भै, कभी अपनों से छूट जाने का भै, इसलिए भै का होना सबको स्वाभाविक ही लगता है, क्या कभी विचार किया है, जो स्थिती अथ्वा वस्तू भै को जन्द देती है, क्या वहीं से वास्तव में दुखाता है, नहीं, ऐसा तो कोई नियम नहीं, और सबका अनुभव तो ये बताता है, कि भै धारन करने से भविश्य के दुख का निवारन नहीं होता, भै केवल आने वाले दुख की कल्पना मात्र ही है, वास्तविक्ता से इसका कोई संबन तो क्या ये जानते हुए भी, कि भै कुछ और नहीं केवल कल्पना मात्र ही है, इससे मुक्त होकर निर्भय बन पाना, क्या बहुत कठिन है, अवश्य विचार कीजेगा,